एक नया दिन, एक नई शुरुआत, सामने है ये दो ऑल्टोज, आज करने वाले हैं दोस्तों इसी की बात। स्वागत है दोस्तों एक और नई वीडियो में, मेरा नाम है Sagar and you are watching Magical Wheels. तो गाइज जहाँ पे आप देख रहे हैं अभी फ्रेम के अंदर आपको दो गाड़ियाँ दिख रही हैं, एक खड़ी है आपकी Alto 800 एंड यहाँ पे खड़ी है आपकी alto k10 जो कि हाल ही में लॉन्च हुई है, 2022 के अंदर ही अभी लॉन्च हुई है। काफ़ी सारी वीडियोस हम ऑलरेडी डाल चुके हैं अपने चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो आज क्या करने वाले हैं दोस्तों, दोनों फ्रेम में आपको गाड़ी दिख रही है, तो आज इन्हीं दोनों का जो है कंपैरिजन वीडियो लेके आए हैं, बिकॉज हमारे सब्सक्राइबर चाहते थे कि दोनों का जो है कंपैरिजन वीडियो लाया जाए। तो फाइनली जो हम आपके लिए जो है कंपैरिजन वीडियो लेके आए हैं, तो आप देख सकते हैं दोनों का जो लुक है ना वो कम्प्लीटली बोल सकता हूँ डिफरेंट है। यहाँ पे जो है थोड़ा सा एग्रेसिव लुक आ रहा है एंड यहाँ पे जो थोड़ा सा जो है मॉडर्न लुक के साथ ये आपको मिल रही है। कहीं ना कहीं लोगों ने कहा है कि ए स्टार लगती है, किसी ने कहा है ये सेंट्रो लगती है, ये चीज़ है। बाकी आप देख सकते हो किसका डिज़ाइन आपको ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे जो है पर्सनली ये वाला डिज़ाइन ज़्यादा बेटर लगता है। एंड ये है Alto 800 क्योंकि 800 सीसी के अंदर आती है और ये 1000 सीसी के अंदर आपकी आती है क्योंकि ये है k10। से दिग्गज है ना maruti के, जिसको पछाड़ पाना बहुत ज़्यादा बोल सकते हैं मुश्किल है। एंड आप देख सकते हैं दोनों का डिज़ाइन। अब आप ये सब्जेक्टिव है डिज़ाइन किसको किसका पसंद आता है, आज हम देख सकते हैं क्या क्या मिलता है। गाइज अगर बात की जाए इसके प्राइसिंग की तो Alto 800 जो vxi plus variant है ये आपका 441 का आता है एंड ये जो है आपका alto k10 वाला जो है आपका vxi plus variant खड़ा है, इसकी जो प्राइसिंग है वो है five lakh thirty three thousand। ये दोनों जो है एक्स शोरूम प्राइसेस हैं, तो आप अपने सिटी के अकॉर्डिंग इसके जो प्राइस है वो अपने नियरेस्ट डीलरशिप पे जाके आप जरूर जान सकते हैं। ये दोस्तों आपको पता है डायमेंशंस में जो डिफरेंस आ चुका है, तो चौड़ाई आप देख रहे हो, चौड़ाई तो ऑब्वियस है आपको इसकी ज़्यादा मिल जाती है, 1515 एम एम की जो है आपको इसके अंदर चौड़ाई मिलती है। वहीं पे आपको 1490 वाली जो चौड़ाई है वो आपको Alto 800 में देखने को मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं जो है अंदर कंफर्ट लेवल में ज़रूर डिफरेंस आने वाला है। दोस्तों अगर हाइट की बात की जाए वो भी आपको जो है alto k10 में ही एक्स्ट्रा मिल जाती है, 1520 एम एम की जो है आपको यहाँ पे हाइट मिल रही है। वहीं पे Alto 800 में आपको 1475 एम एम की हाइट मिल रही है। तो आप देख सकते हैं हर मायनों में जो है आपकी alto k10 आपकी अभी तक खरी उतर रही है। दोस्तों बात की जाए व्हील बेस की तो आप देख सकते हैं ऑल्टो जो 800 है वो देख के ही पता चल रहा है कि जो उसका व्हील बेस है वो छोटा होने वाला है, बट फिर भी उतना छोटा नहीं है बिकॉज यहाँ पे आपको 2360 एम एम का व्हील बेस मिल रहा है। वहीं पे आपकी k10 के अंदर आपको जो है 2380 एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। तो 20 एम एम का जो डिफरेंस है वो ज़रूर इसके अंदर जो है डिफरेंस क्रिएट करने वाला है। तो दोस्तों आपने देख ही लिया डायमेंशन वाइज सारी चीज़ों में जो है आपके अभी तक जो है alto k10 ने बाजी मार ली है। तो अब और चीज़ें इसकी डिस्कस करते हैं आपसे। गाइस दोनों के अंदर देख सकते हैं आपको जो है हेडलैम्प यूनिट जो मिल रहे हैं, थोड़ा सा जो डिज़ाइन एलिमेंट है वो इसमें चेंज है, यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है। जो टर्न इंडिकेटर्स है इसमें यहाँ पे आपको आगे मिल रहे हैं, यहाँ पे जो है ऊपर की तरफ मिल रहे हैं। बाकी जो है सेम ही आपको हाइलोजन के अंदर जो है हेडलैम्प सेटअप दोनों का देखने को मिल जाता है।
ग्रिल जो है दोनों की डिफरेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप की ग्रिल मिल रही है एंड यहाँ पे आपको ब्रॉड सी जो है हेक्सागोनल वाली जो ग्रिल है वो चीज़ यहाँ पे ऑफर हो रही है। नीचे आपको थोड़ा सा चिन वाला पार्ट भी दिखता है जो कि अच्छा जो एलिमेंट है वो ऐड कर देता है। यहाँ पे कोई भी आपको चिन वाला पार्ट नहीं है, बट यहाँ पे एक बड़ी सी ग्रिल नीचे भी दी गई है। तो बता दूं यहाँ पे जो दोनों वेरिएंट्स खड़े हैं, ये खड़ा है इसका V X I plus variant Alto 800 का और ये K10 का भी आपका V X I plus variant ही यहाँ पे खड़ा है। एंड एक चीज़ मेरे को जो अच्छी लगती है Alto 800 की वो ये है कि यहाँ पे फॉग लैम्प दोस्तों आपको नहीं आते दोनों वेरिएंट में, बट यहाँ पे एक बेस्ट पार्ट ये है कि यहाँ पे आपको जो है हाउसिंग मिल जाती है, जिसकी वजह से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप आफ्टर मार्केट या रेट्रो जो है फिट करा सकते हैं अपने फॉग लैम्प, जो कि आप यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं करा सकते बिकॉज यहाँ पे कोई भी हाउसिंग नहीं दी गई है। एक डिज़ाइन एलिमेंट ज़रूर दिया गया है, बट यहाँ पे कोई भी आपको फॉग लैम्प का जो है आप लगा नहीं सकते। तो ये चीज़ रहा पहला डिफरेंस। बाकी फ्रंट लुक आप दोनों का देख रहे हैं, आपको किसका अच्छा लग रहा है ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। तो चाबियों की बात की जाए तो दोनों में आपको सिमिलर टाइप की जो कीज़ हैं वो देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं। एक आपको मिल जाती है यहाँ पे सेंटर लॉकिंग वाली की, ये रिमोट लॉकिंग की आपको मिल रही है, एंड एक जो है आपको नॉर्मल मिल रही है। तो दोनों में जो चाबियां हैं वो एकदम सेम मिल रही है। बाकी अब साइड प्रोफाइल पे आते हैं तो देखते हैं क्या क्या चीज़ें ऑफर हो रही हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले Alto 800 की बात की जाए तो सबसे मेन जो डिफरेंस आ रहा है वो इसके व्हील साइज में आ रहा है, बिकॉज यहाँ पे आपको 12 इंच का व्हील मिलता है, एक सौ पैंतालीस अस्सी आर बारह। तो 12 इंच का यहाँ पे आपको व्हील मिल रहा है। जो व्हील कवर है वो भी मिलेंगे, फिलहाल वो अभी अंदर रखे हुए हैं। एंड दोस्तों यहाँ K10 के अंदर आपको जो व्हील साइज है वो एक इंच बोल सकते हैं बड़ा देखने को मिलता है, one forty five eighty R thirteen. तो दोस्तों जो एक इंच बड़ा व्हील है वो यहाँ पे आपको मिलेगा। बाकी जो है टायर प्रोफाइल सेम ही है, तो ये चीज़ अच्छी है, एक चीज़ एड ऑन हो गई। एंड दोस्तों यहाँ पे ये टॉप लाइन वेरिएंट्स हैं, दोनों ही टॉप मॉडल्स हैं, बट एक चीज़ दोनों में मुझे अच्छी नहीं लगी वो ये है कि यहाँ पे जो फेंडर के अंदर हैं दोनों में आपको टर्न इंडिकेटर्स दोनों आप देख रहे हैं आपको फेंडर्स में मिलते हैं। ओ आर वी एम्स पे होते दोनों में तो बहुत बढ़िया रहता, बट दोनों में ये सिमिलर चीज़ है। बाकी ओ आर वी एम्स आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको जो है मैनुअली एडजस्टेबल वाले दोनों के अंदर आपको ओ आर वी एम्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी गाइज यहाँ पे ओ आर वी एम्स दोनों के दोनों मैट ब्लैक फिनिश के अंदर है, कहीं भी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश ना ही आपका जो है बॉडी कलर के अंदर आपको ऑफर होने, दोनों के दोनों जो है आपको मैनुअली इस तरीके से बोल सकते हैं बंद करके है उसको एडजस्ट करना पड़ेगा। कोई भी आपको जो है ऑटो फोल्डिंग या ऑटो एडजस्टेबल वाला ऑप्शन यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। तो ये रहा इसका पॉइंट। बाकी जो है साइड प्रोफाइल देख सकते हैं इनकी कैसी कैसी लग रही है, थोड़ा सा स्पेस कम है फिर भी मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। यहाँ पे आपकी जो है Alto 800 की आप साइड प्रोफाइल चेकआउट कर रहे हैं, ये आपने बहुत सारी वीडियोस में ऑलरेडी देखी होगी। तो वही सिंपल सी जो है आपकी जो है यहाँ पे साइड प्रोफाइल मिलती है। यहाँ पे आपको जो है साइड मोल्डिंग मिली है ब्लैक कलर में, एंड जो डोर हैंडल्स हैं वो हैं आपके बॉडी कलर। ये रहा इसका साइड प्रोफाइल। एंड दोस्तों इसका ground clearance है 160 एंड यहाँ पे इसका फ्यूल टैंक जो आपको यहाँ पे मिल रहा है, एंड ऊपर जो है आपको जो है एंटीना वो वहाँ पे देखने को मिल जाता है। नॉर्मल एंटीना है, शार्क फिन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। एक ही वॉशर एंड दो वाइपर्स हैं यहाँ पे आपको ऑफर हो रहे हैं। अब बात की जाए अगर Alto k10 की तो एक ही यहाँ पे भी वॉशर मिलता है एंड दो यहाँ पे आपको जो है वाइपर्स देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आप देख सकते हैं आपको नॉर्मल एंटीना मिला है। प्लेसमेंट थोड़ी सी डिफरेंट है, यहाँ पे साइड में है, यहाँ पे इसकी बीच में है, तो ये रहा डिफरेंस। बाकी थोड़ा कीचड़ हो रहा है तो आपको एक बार आराम से मैं दिखा देता हूँ इसकी साइड प्रोफाइल। तो गाइज आप इसकी साइड प्रोफाइल देख रहे होंगे, सेम ground clearance यहाँ पे भी आपको मिल रहा है। 160 mm का जो है ground clearance यहाँ पे आपको ऑफर हो जाता है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो है बॉडी कलर ही आपको जो इसके डोर हैंडल्स हैं वो यहाँ पे प्रोवाइड होते हैं। ग्लास एरिया ज़रूर जो है आपका K10 का बड़ा लगता है, क्योंकि मैं आपको बता दूं डायमेंशन वाइज ना ये जो गाड़ी है आपकी K10 ये हर मायनों में इससे बड़ी है। दोस्तों स्पेस भी जो है वो आपको alto k10 के अंदर ज़्यादा देखने को मिलेगा, Alto 800 में उतना ज़्यादा स्पेस नहीं मिलेगा। अब दोनों की रियर प्रोफाइल एक बार चेकआउट करते हैं, क्या ही डिफरेंस है दोनों के अंदर। तो यहाँ पे आ चुका हूँ मैं रियर में। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे जो टेल लैम्प का जो डिज़ाइन है ना वो डिफरेंट है। यहाँ पे लोगों ने बोला है ये सिलेरियो इंस्पायर्ड डिज़ाइन है। हाइलोजन मिलता है यहाँ पे सारा का सारा यूनिट, कोई भी आपको एलईडी का जो यूज़ है वो नहीं किया गया। यहाँ पे थोड़ा सा वर्टिकल फॉर्म में है, ये भी सारा का सारा ट्रीटमेंट आपका हाइलोजन के अंदर ही है। बाकी डिज़ाइन अलग अलग है दोनों के, वो आपकी पर्सनल चॉइस है कौन सा अच्छा लगता है। बट पीछे की यहाँ की जो डिक्की है थोड़ी सी राउंडेड टाइप की है, यहाँ पे जो है थोड़ा सा फ्लैट टाइप का आपको देखने को मिल जाता है। बीच में सुजुकी की बैजिंग यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, वहाँ पे ऑल्टो की बैजिंग मिल जाती है एंड यहाँ पे आपको ऑल्टो प्लस यहाँ पे जो है K10 की बैजिंग यहाँ पे आपको मिल रही है। दोनों के अंदर आपको दो ही पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं, तो यहाँ पे भी सिमिलरिटी है। बाकी आप देख सकते हैं कोई भी एज सच मुझे चेंज नहीं लग रहा। पीछे का डिज़ाइन वगैरह यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट है, वहाँ पे एकदम सिंपल वाला जो पुराना डिज़ाइन आता था वही चीज़ आपको मिलती है। तो बाकी और कोई चेंजेस मुझे नहीं लग रहे। अब दोस्तों अंदर चल के देखते हैं क्या ही जो डिफरेंस है वो हमें मिलने वाला है vxi plus variant में। एंड आपको बता दूं ये जो गाड़ियां हैं ना इनको कहा जाता है पहाड़ों की रानी, because ये पहाड़ों में इतनी ज़्यादा पॉपुलर हैं। दोस्तों आपने देखा ही होगा, अगर आप कोई भी हिल स्टेशन पे जाते हैं तो आपको जो ये Alto 800 है ना हर जगह मिल जाती है। ये ऐसी गाड़ी आपको लेह लद्दाख भी देखने को मिल जाती है। तो आप क्या कहते हैं, आपने इस गाड़ी को लेह लद्दाख में देखा है या नहीं देखा, आप ज़रूर बताना। तो दोस्तों चल लेते हैं आपकी Alto 800 के अंदर सबसे पहले एंड इसका जो डिज़ाइन है वो देखते हैं। तो डोर आप देख सकते हो यहाँ पे आपको किस टाइप का डोर मिला है। डुअल टोन के अंदर जो है आपको यहाँ पे डोर ट्रे मिल रहा है, ब्लैक कलर है, बेज कलर है, तो ये चीज़ अच्छी है। एक एड ऑन किया गया है डुअल टोन के अंदर। सिल्वर कलर का यहाँ पे आपको एलिमेंट मिल रहा है। यहाँ पे जो है आपको स्पीकर मिल जाते हैं, बिकॉज यहाँ पे आपको चार स्पीकर्स मिल रहे हैं। ये डोर लॉक एंड अनलॉक का जो सिस्टम है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाता है। एंड जैसा कि आपको बताया था जो ORVM है आपको यहाँ पे नॉर्मल मिलेंगे, आपको स्टिक के थ्रू जो है उसको एडजस्ट करना पड़ेगा। अब दोस्तों अंदर बैठ के मैं एक बार चेकआउट कर लेता हूँ क्या ही चीज़ मिलती है। तो ये रहा इसका इंटीरियर जो कि आपने काफ़ी ज़्यादा देखा हुआ है। दो एयरबैग्स आपको यहाँ पे सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से मिल जाते हैं। यहाँ पे जो है आपको स्क्रीन देखने को मिल जाती है, टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे ऑफर होता है, जिसकी जो जो है सेवन इंचेस का आपको मिल रहा है। यहाँ पे आपको वॉइस कमांड का जो है बटन देखने को मिल रहा है। एंड ये रहा इसका स्टीयरिंग व्हील। एंड यहाँ पे जो ये आपको लेदर रैप दिख रहा होगा ये एसेसरी का पार्ट है, फिलहाल लगाया हुआ है सिल्वर कलर के अंदर। एंड यहाँ पे जो ब्लैक कलर का ट्रीटमेंट किया गया है, तो ओवरऑल जो है स्टीयरिंग व्हील अच्छा लग रहा है। डी कट स्टाइल का नहीं मिलता, ना ही आपको यहाँ पे नीचे कोई भी एडजस्टमेंट देखने को मिलती है।
इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वही आपका नॉर्मल एनालॉग प्लस छोटा सा जो है डिजिटल आपको एमआईडी देखने को मिल जाती है। बाकी सारा का सारा यहाँ पे डुअल टोन के अंदर आपको जो है इंटीरियर मिल रहा है। ब्लैक एंड बेज का कॉम्बिनेशन यूज किया गया, देख सकते हैं। एसी यूनिट आपका मैनुअल देखने को मिल जाता है। नीचे 12 वोल्ट का जो है आपको सॉकेट मिल रहा है एंड यहाँ पे आपको जो है यूएसबी और ऑक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्पेसेस मिल जाते हैं। ये है आपका फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। यहाँ से जो है आपको जो है इसकी विंडोज को करना है ऑपरेट एंड कोई भी one touch down and one touch up का ऑप्शन आपको यहाँ पे ड्राइवर साइड में नहीं मिलता। एंड सारा का सारा जो है आपका हार्ड प्लास्टिक है, कोई भी सॉफ्ट टच यहाँ पे बैटिंग नहीं मिलती। बस ये है कि आपको यहाँ पे जो है थोड़ा सा इंटीरियर में थोड़ा ख्याल रखा गया बिकॉज यहाँ पे सिल्वर जो एलिमेंट आ रहे हैं वो चीज़ बेटर लगती है। एंड ऊपर आप देख सकते हो वही नॉर्मल सा मिल जाता है आपको, यहाँ पे कोई भी एडजस्टेबल आपको आईआरवीएम नहीं मिल रहा। ऊपर आपको यहाँ पे स्पीकर की जो है प्लेसमेंट मिल जाती है। ग्रैब हैंडल्स आर फिक्स. तो ये रहा आगे का लुक। एंड सीट्स की बात की जाए तो सीट्स जो है कंफर्टेबल हैं, डिसेंट है यहाँ की, कुछ नहीं बहुत ज़्यादा नहीं बोल सकता। ग्लव बॉक्स भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है यहाँ पे। अब क्या करते हैं, अब चलते हैं k10 के अंदर एंड अब देखते हैं उसके अंदर क्या क्या चीज़ें ऑफर हो रही हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं alto k10 के अंदर एंड यहाँ पे आप देख सकते हो आपको डार्क ब्लैक कलर नहीं मिलता है, यहाँ पे आपको डार्क ग्रे कलर का जो है ट्रीटमेंट मिल रहा है। आपको ऐसा लग रहा होगा ये ब्लैक है, बट यहाँ पे दोस्तों आपको मिल रहा है ग्रे कलर एंड यहाँ पे आपको सिल्वर फिनिश मिल रही है। एंड यहाँ पे भी जो है ORVM आपको इसी तरीके से एडजस्ट करने पड़ेंगे, सेम जैसे आपको alto 800 में मिलते थे। बाकी प्लेसमेंट है, नीचे आपको वाटर बोतल मिल जाती है, स्पीकर की ग्रिल मिल रही है। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको डुअल टोन के अंदर जो है सीट्स ऑफर हो रही है। फैब्रिक सीट्स आपको यहाँ पे मिल जाती हैं, बट हाइट एडजस्टमेंट जो है वो चीज यहाँ पे मिसिंग है। हेडरेस्ट आपके यहाँ पे फिक्स मिलते हैं। अब अंदर चल के एक बार आपको दिखाता हूँ क्या ही डिफरेंस आ रहा है उसके अंदर। देखो दोस्तों यहाँ का जो इंटीरियर है वो कम्प्लीटली बोल सकता हूँ डिफरेंट है। कहीं भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपको alto 800 की याद आने वाली है। स्टीयरिंग व्हील का जो डिज़ाइन है वो भी बहुत ही बढ़िया हो चुका है बिकॉज यहाँ पे आपको स्टीयरिंग माउंटेड जो कंट्रोल्स हैं वो चीज़ मिलती है। सिल्वर एलिमेंट आपका यहाँ पे भी मिल रहा है एंड यहाँ पे आपको जो वॉइस कमांड के कंट्रोल्स हैं वो चीज़ भी यहाँ पे आपको मिल जाती है। बाकी दोस्तों यहाँ पे आपको जो है म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाता है। सेवन इंचेस का जैसा वहाँ आता था वैसा ही मिल रहा है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले का जो ऑप्शन है वो चीज़ यहाँ पे आपको मिलती है। जो वहाँ पे डोर के थे आपके पावर विंडोज के स्विच वो यहाँ पे थे, ये इसके यहाँ पे दिए गए हैं। तो दोनों के अंदर आपको जो है फ्रंट पावर विंडोज तो अभी तक देखने को मिली है। रियर का भी चेकआउट करेंगे। एसी यूनिट सेम ही मैनुअल मिल रहा है, यहाँ पे स्पेसेस दिए गए हैं। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये आपको मिल जाती है। अच्छी चीज़ ये है कि जो alto k10 की सेटिंग है ना वो ज़्यादा कंफर्टेबल है as compare to this Alto 800। ये चीज़ आप बैठोगे ना तो आपको डिफरेंस दिखेगा। इसकी सीट जो है काफ़ी ब्रॉड है एंड यहाँ पे जो स्पेशियस है ना, यहाँ पे जो है स्पेस का जो मुझे कहीं भी फील नहीं हो रहा कंजस्टेड, वहाँ बैठ के थोड़ा सा मुझे बोल सकता हूँ कंजस्टेड वाला फील हो रहा था। एंड यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है उससे बेटर है बिकॉज यहाँ पे आपको सारा का सारा जो है डिजिटल में देखने को मिलेगा। कहीं भी बोल सकता हूँ एनालॉग का यूज नहीं किया गया एंड ऑरेंज लाइट के अंदर है, काफी बढ़िया लग रहा है। बड़े बड़े जो हैं आपको यहाँ पे डिजिट्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी ये चीज है कि यहाँ पे आपको सिंगल टोन के अंदर जो सारा का सारा इंटीरियर है वो मिलता है। डुअल टोन फिनिश नहीं मिल रही, बस यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो है सिल्वर एलिमेंट दिए गए हैं। वहां पे आपको बेज एंड ब्लैक का यूज किया गया है, यहाँ जो है आपका डार्क ग्रे कलर का जो है वो यूज़ किया गया है। एंड ग्लव बॉक्स यहाँ पे भी आपको सेम डिसेंट स्टाइल का ही मिल रहा है। तो ये रहा इसका आगे का लुक। चार स्पीकर्स आपको यहाँ पे ऑफर हो जाते हैं। तो ये रहा कुछ इसका लुक, आप देख सकते हो। काफी बढ़िया जो है आपको यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम मिल रहा है, जिसका टच रिस्पॉन्स बढ़िया है। सेम ही आपका वैगन are में आ रहा है, सिलेरियो में आ रहा है। तो यही सेम चीजें आपको maruti यहाँ alto k10 में भी ऑफर कर रही है। बाकी कूलिंग की बात की जाए तो जबरदस्त कूलिंग आ रही है। गाड़ी को ऑन किया हुआ है एंड एनवीएच लेवल बहुत ही शानदार आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। अब आर्मरेस्ट तो देखो दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता नहीं है, बिकॉज इस सेगमेंट की गाड़ियों में मैंने तो फिलहाल ऐसी चीज़ नहीं देखी है। एंड ग्रैब हैंडल्स यहाँ पे फिक्स मिल रहे हैं। ऊपर आपको I R V M non adjustable है, कोई भी एडजस्टमेंट आपको यहाँ पे नहीं मिलती। स्पीकर आपको वैसे ही ग्रिल मिल जाती है एंड यहाँ पे आपको हाइलोजन लाइट मिल रही है, जिसका डिज़ाइन जो है थोड़ा बहुत डिफरेंट है। अब, अब दोनों के रियर को भी चेकआउट करते हैं, क्या ही जो डिफरेंस है आता है या नहीं आता। सीट पे देखते हैं सबसे पहले alto k10 में, तो यहाँ पे आप डोर देख सकते हो। यहाँ पे आपको पावर विंडोज नहीं मिलती हैं, यहाँ पे आपको ये चप्पू स्टाइल वाला जो है ये चीज़ मिल जाती है, जो आई थिंक थोड़ा सा ऑड है, बिकॉज ये टॉप वेरिएंट है, टॉप मॉडल है, इसके ऊपर कोई भी जो है मॉडल इसका नहीं आता है। उसके बाद भी जो है आपको यहाँ पे आपको जो है पावर विंडोज जो है नहीं मिलती। तो ये चीज़ मेरे हिसाब से एक मिस बोल सकता हूँ। स्पीकर की ग्रिल मिल रही है, ये चीज़ अच्छी है। बाकी दोस्तों अंदर भी देख सकते हैं, स्पेस की बात की जाए तो ये चीज़ बहुत अच्छी है कि जो alto k10 है इसमें स्पेस आपको कहीं भी आपको कमी नहीं मिलने वाली। आगे वाली सीट अभी मैंने थोड़ी सी पीछे करी हुई है, अपने हाइट के बाद भी इतनी पीछे है, फिर भी आप देख सकते हो अच्छा खासा जो है मुझे लेग रूम मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है। आपको maruti की गाड़ियों में शिकायत नहीं होगी उस चीज़ से। बाकी दोस्तों कुशनिंग की बात की जाए तो पीछे की सीट्स भी जो हैं डिसेंट कुशनड हैं एंड एज सच मैं नहीं बोलूंगा बहुत ज़्यादा यहाँ पे कंफर्ट मिल रहा है मुझे अंडर थाई पे, बट फिर भी जो है यहाँ पे कंफर्ट जो है बेटर है। एंड ऊपर हेडरेस्ट की बात की जाए तो यहाँ पे फिक्स हेडरेस्ट आपको दोनों साइड देखने को मिल जाते हैं, आर्मरेस्ट नहीं मिलता है। ये रहा पूरा का पूरा इसका पीछे का लुक एंड ऊपर आप देख सकते हो हल्के फुल्के जो डिजाइनिंग एलिमेंट है वो चीज़ यहाँ पे आपको मिल जाती है। अब आपको ऑल्टो के अंदर 800 के अंदर बैठ के दिखाता हूँ क्या ही जो लुक है वो आने वाला है। चाइल्ड लॉक लग गया है, इसीलिए इसको बाहर से एक बार खोलना पड़ेगा। अब दोस्तों आपका जो alto 800 है उसमें भी दिखा देते हैं। जैसे कि आपको बताया था व्हील कैप यहाँ पे पड़ी है। स्पेस की कमी दोस्तों आपको यहाँ पे ज़रूर मिलने वाली है, बिकॉज स्पेशियस नहीं है ये गाड़ी जितनी आपकी alto k10 हो चुकी है। एंड यहाँ पे अभी आप सीट कवर देख रहे होंगे, ये सारा एसेसरी का पार्ट है, ये आपको नहीं मिलने वाला। एंड बाकी सब कुछ सिमिलर है, कुछ भी नहीं एक्स्ट्रा मिलता, बट जो स्पेस है वो आपको जो है alto k10 में एक्स्ट्रा मिल जाता है। यहाँ पे भी जो डोर है आपको डुअल टोन के अंदर मिलता है, यहाँ पे भी आपको कोई भी पावर विंडोज नहीं मिलती, तो ये चीज़ दोनों में सिमिलर आपको मिल रही है। इसको करते हैं एक बार क्लोज, आप दिखाते हैं बूट कितना ही जो बूट है आपको दोनों में मिल जाता है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि दोनों की डायमेंशंस में काफ़ी ज़्यादा जो चेंजेस हैं वो हैं। तो यहाँ पे जो बूट है आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको जो है alto 800 का बूट, यहाँ पे आपको ऊपर पार्सल ट्रे मिल रही है, ग्रे कलर का जो है ट्रीटमेंट किया गया है। एंड यहाँ पे जो बूट कैपेसिटी है इसकी वो है 177 लीटर्स की।
नीचे आपको जो स्पेयर व्हील है 145 80 आर बारह, जो सेम प्रोफाइल है आपकी टायर्स की, वही चीज़ देखने को मिलती है। एंड यहाँ पे आपकी खड़ी है alto k10. दोस्तों यहाँ पे आपको 214 लीटर का जो है boot space मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है मेरे हिसाब से। इससे अगर कंपेयर करता हूँ तो काफ़ी जो है इनफ स्पेस आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ का जो लोडिंग लिप है ये भी थोड़ा सा आपको डीप मिल रहा है, वहाँ का जो लोडिंग लिप है वो कम है। एंड आप दोनों को इक्वली आप अभी अब देख रहे हो तो जो है इसका आपको जो boot space है ज़्यादा मिलता है। एंड यहाँ पे स्पेयर व्हील एक बार चेकआउट करते हैं, 145 80 आर थर्टीन, तो सेम ही यहाँ पे भी आपको टायर प्रोफाइल मिल जाती है। पार्सल ट्रे यहाँ पे भी आपको मिल रही है। पीछे कोई भी आपको डिफॉगर, वाइपर कुछ भी दोनों गाड़ियों में नहीं मिलता, सिर्फ और सिर्फ हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प ही जो है आपको मिलते हैं। तो ये रहा इसका पीछे का लुक। अब जो इंजन है वो भी आपको एक बार दिखाता हूँ। तो यहाँ पे दोनों के इंजन ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। तो alto 800 में आपको 800 सीसी का इंजन मिलता है, वहीं पे आपको alto k10 में 1000 सीसी का इंजन मिलता है। तो पावर में काफी ज्यादा डिफरेंस आने वाला है। दोस्तों ये जो है आपका 47 bhp प्रोड्यूस करता है एंड ये जो है आपका 66 जो है bhp प्रोड्यूस करता है। तो आप देख सकते हो काफी ज्यादा जो डिफरेंस है वो आपको मिलता है। प्लस जो है टॉर्क में भी डिफरेंस है, बिकॉज यहाँ पे आपको 69 एनएम का जो है टॉर्क मिलता है alto 800 में एंड यहाँ पे आपको जो है 89 एनएम का जो टॉर्क मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं और फिगर्स में भी जो है आपकी ऑल्टो जो k10 है वो बाजी मार जाती है। एंड एक चीज़ ये भी है कि जो ऑल्टो अगर आप चाहते हैं इन दोनों में से कोई गाड़ी लेना, डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे ये गाड़ी जो है alto 800 बढ़िया लगती है, बट ओवरऑल जो परफॉर्मेंस देखूँ, ओवरऑल जो स्पेस देखूँ, इंटीरियर का स्पेस है एंड थोड़ा जो कंफर्ट आपको मिलता है वो आपको alto k10 में बेहतर देखने को मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से अगर इन दोनों में से ही कंपेयर करना है, फिलहाल ये दोनों की बात हो रही है तो दोनों में से अगर कंपैरिजन करना ही है और कौन सी लेना चाहते हो, मेरे हिसाब से आप alto k10 पे बेझिझक आप जा सकते हो, बिकॉज इसके अंदर पावर मिलेगी एंड आपको जो है एक फील आएगा एंड कंफर्ट मिलेगा, बिकॉज स्पेस बहुत ज़्यादा आपको मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे अपनी इस वीडियो को करते हैं एंड, एंड आई थिंक जो आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई होगी तो कर देना लाइक। मिलेंगे अच्छी अच्छी वीडियो लेके। Bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।